है गाइच आज के इस वीडियो में हम आपको फैक्ट्स बताने वाले हैं आपने बकरिया तो ज़लूर देखा होगा अपने लाइफ में क्या आपके मन में यह आया है कि दुनिया में लगबख कितनी बकरिया होगी या बकरी के कितनी दांथ होते हैं तो इसी तरह के fact हम जानेंगे आज की इस वीडियो में तो दुनिया में लगभग 450 मिलियन बकरिया है और एक मिलियन में 10 लाक के ब्राबर होता है और बकरी की केवल नीचे के दात होते हैं और उपर के दात नहीं होते हैं सिर्फ उस पर मसूड़े होते हैं दात नहीं होते हैं तो आपको क्या लगता है कि उन्ट कितने साल तक जीवीत रह सकता है तो आप ये comment box में जुरूर बताएं चलिए हम आपको बता देते हैं जो उन्ट है उन्ट को कहते है कैमल की जो आउसत जीवनकाल होता है वो 40-50 वर्स तक जीवीत रहता है दुनिया के सबसे च्छोटे आ अद्मी तुर्की के सुल्तान है और उनका नाम है सुल्तान कोशन और उनकी जो लंबाई है वो लगबख 8-3 इंच है या 8-3 इंच के बराबर है और इन दोनों को या जो नेपाल के रहने वाले हैं चंद्रबादु डोगी और तुर्की के सुल्तान कोशन इन दोनों का Guinness Book of ङाद्रोगे में तोनों का नाम सब्हूंसामिल हैं आपkkे लंबाइं कितनी है ये कमेंट बॉक्स wig आप बताने वाशे सबीसे distant दुनिया की सबसे महेंगी बाफने वाली है हम आपको बताते हैं कि यह अब तक की सबसे महंगी बिखने वाली बकरी है और इसको बेचा गया था एक लाए गता एक लाख चाहर 54.2 रुपीज में होता है यानि एक डालर सतर से स्थातर के रुपय के बीच होता है तो आप इसको रमाई करेंगे अगर आप इसको जोटे जोडों के उपर हैं एक बकरी की कीमत यह आप तक किसे सबसे मेहंगी भीक्नेवारी बकरी योँ में से एक अधे ऐस भोशा दूसी खास बात थी जहाए को क्मेंट कर सकते हैं सो हूझ बद्पन में जिरो होगी है अगर आपको नहीं पता है तो यह सून एक सांख्यospor jetos 21978 मैं 18hip म Señй फोल्टा हो जाएन है इसे मल्टिप्ला करने पर फोर के मल्टिप्ला करेंगे सैंड बासी जएक या 87912 यह इसका रिवर्स हो गया या फिर उल्टा हो गया है नेक्ट फैक्ट हमारा है फैक्ट नमबर थ्री तो अगर आप भी चिलकम खाते हैं या फिर चुंगम चबाने की आदत रखते हैं आप चुंगम को आपको पसंद है तो अध्यान में यह पाया गया है कि जिन लोग कभी जंग क्यों लगता है तो अगर आप नहीं जानते हैं चलिए हम आपको बता देते हैं तो आप सभी लोगों ने अपनी लाइफ में कभी ट्रेंवेस पर जरूर किया होगा अगर यात्रा नहीं की भी हो तो आप रेल की प्रदर्जियों को जरूर देखे होंगे लेकिन क कि आपने कभी सोचा है कि हमें हमारे बंदर तक पहुचाने वाली लोही की पटरियों पर कभी जंग क्यों लगता है या कभी मुर्चा क्यों लगता है तो इसके पीछे की बज़ा क्या है तो सारा कुछ हम जानेंगे आज किस वीडियो में अगर आपको इसके बारे में जान करें नहीं है तो कोई बात नहीं है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर रेलवे ट्रैक पर जंग क्यों लगता है या फिर मुर्चा क्यों लगता है सबसे पहले हम जाल लेते हैं कि मुर्चा क्यों लगता है या फिर जंग क्यों लगता है क्यों लग जाती इसके बाद हम जानेंगे कि railway track पर जंग ना लगने की क्या वजा है एक भूरे रंग की परद iron oxide जम जाती है इस प्रक्तिया को धातु का संचारन या लोही में जंग लगना कहते है यह नमी की वज़ा से होती है और oxygen carbon dioxide sulfur अमल आधी के समिक्राट से यह परद बन जाती है दरसल railway railway track बनाने के लिए एक खास तरह की steel का इस्त्वाल की जाता है इस steel और मेगलाए को मिला कर ट्रेन की प्रद्धरिया बना जाती है इस ट्रेन की प्रद्धरियों पर सालों साल जंग नहीं लगती वही अगर railway track को आम रोहे से बना जाए तो हवा और नमी की काराण उसमें कि अगर वीडियो को आपने यहां तक देखा तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर आप इस चनल पर नए हो या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको कुछ भी कमी है वीडियो में या कुछ भी गलतिया है तो आप कमेंट कर सकते हैं हम अपनी गलतिया सुधारने के पूरा प्रियास करेंगे और आप कमेंट करके जल्द निश्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई